आपने रैनबैक्सी के दो भाई मलविंदर और शिविंदर मोहन सिंह के बारे में तो जरूर पढ़ा होगा। कभी 22,500 करोड़ कारोबार के मालिक रहे दोनों भाइयों के पास अब कुछ नहीं बचा है। बर्बादी से पहले इन दोनों भाइयों ने खूब नाम और शोहरत कमाया, लेकिन आपस के झगड़े ने इनसे सब कुछ छीन लिया है। ये तो थी रैनबैक्सी के दो भाइयों की कहानी। अब बात करते हैं इंडिगो एयरलाइन या कहें InterGlobe Aviation लिमिटेड के मालिक राहुल भाटिया और राकेश गंगवाल की, जिनकी कहानी भी रैनबैक्सी के मालिकों से मिलती जुलती है। कहानी में फर्क सिर्फ इतना है कि इसमें दो भाई नहीं, दो दोस्त हैं और ये कंपनी अभी तक डूबी नहीं है। भारत में सबसे सस्ती हवाई यात्रा की सुविधा देने वाली इंडिगो एयरलाइन की स्थापना 2005 में हुई। एक साल बाद 2006 में इसने काम भी शुरू कर दिया और सिर्फ 6 साल के भीतर शेयर मार्केट के लिहाज से भारत की सबसे बड़ी एयरलाइन कंपनी बन गई और फिलहाल अभी तक ये टॉप की कंपनी बनी हुई है। लेकिन कंपनी में इस समय जो चल रहा है उससे ऐसा नहीं लगता कि इंडिगो ज्यादा दिन तक अपनी टॉप पोजीशन कायम रख पाएगी। कारण कंपनी के दोनों मालिक राहुल भाटिया और राकेश गंगवाल के बीच मतभेद बढ़ता जाना है। मतभेद भी इतना बढ़ गया है कि राकेश गंगवाल ने Securities and Exchange Board of India SEBI को चिट्ठी लिख दी, जिसमें उन्होंने अपने पार्टनर राहुल भाटिया पर वित्तीय गड़बड़ियों का आरोप लगाया और इंडिगो की मैनेजमेंट पर तंज कसते हुए ये कहा कि पान की दुकान भी इंडिगो की मैनेजमेंट से अच्छा काम करती है। आपको बता दें, उससे पहले राहुल भाटिया ने भी राकेश गंगवाल पर कंपनी को हाईजैक करने का आरोप लगाया था। ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे से दोस्त दोस्त ना रहा तक ये दोनों पार्टनर कैसे पहुंचे, उसकी पूरी कहानी थोड़ी देर में बताते हैं। पहले थोड़ा बहुत इन दोनों के बारे में जान लेते हैं। इस कंपनी के दो मालिक हैं। पहला नाम राहुल भाटिया, उम्र 59 साल, नागरिकता भारतीय, काम इंडिगो एयरलाइन के प्रमोटर और इंटरग्लोब एंटरप्राइजेस के मैनेजिंग डायरेक्टर। इंडिगो कंपनी में शेयर 38%। नाम राकेश गंगवाल, उम्र 66 साल, नागरिकता अमेरिकन, काम इंडिगो एयरलाइन के प्रमोटर, इंडिगो कंपनी में शेयर 37%। 50-50 दोस्ती। अब शुरू से शुरू करते हैं। बात 1985 की है। कनाडा में पढ़ रहे 25 वर्षीय राहुल भाटिया पीएचडी करके टीचर बनना चाहते थे, लेकिन किस्मत को कुछ और मंजूर था। उनकी मुलाकात राकेश गंगवाल से शिकागो स्थित यूएस एयरलाइंस के हेडक्वार्टर में होती है, जहां गंगवाल पिछले 10 सालों से काम कर रहे थे। इस मुलाकात के बाद से दोनों के बीच दोस्ती की शुरुआत होती है। लेकिन इसी बीच दिल्ली में ट्रैवल एजेंसी का कारोबार करने वाले राहुल भाटिया के पिता कपिल भाटिया को आर्थिक नुकसान उठाना पड़ता है, जिसके चलते राहुल भाटिया कनाडा से दिल्ली आ जाते हैं।
यहाँ आकर वो साल 1989 में एयर ट्रांसपोर्ट से संबंधित इंटरग्लोब एंटरप्राइजेस कंपनी की स्थापना करते हैं। राहुल भाटिया की लालसा समय के साथ साथ बढ़ती जाती है और उनकी कंपनी दूसरे सेक्टर्स में भी पैर पसारना शुरू कर देती है। अब राहुल भाटिया की नजरें एविएशन सेक्टर में थी। इसके लिए उन्होंने अपने करीबी दोस्त राकेश गंगवाल की मदद मांगी। राकेश गंगवाल यूएस एयरलाइंस और यूएस एयरवेज ग्रुप में टॉप पोजीशन पर रह चुके थे। पहले तो राकेश गंगवाल थोड़ा झिझके, लेकिन राहुल भाटिया के बार बार विनती करने और दोस्ती की खातिर उन्हें मानना पड़ा और इस तरह 2005 में इंडिगो एयरलाइन का जन्म होता है। इंडिगो कंपनी में दोनों दोस्तों की हिस्सेदारी होती है 50-50। दोस्ती रंग लाई। दोनों दोस्तों के बीच काम को लेकर बंटवारा होता है। राहुल भाटिया निवेश लाने और परिचालन को चलाने के साथ साथ पॉलिटिकल पार्टीज से संबंध भी बढ़ाएंगे और राकेश गंगवाल निर्माता कंपनियों से मोलभाव के लिए अपने एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करेंगे और जहाज खरीदेंगे। दो दोस्तों की मेहनत रंग लाती है और फिर शुरू होता है इंडिगो कंपनी की कामयाबी का सफर। 2005 में इंडिगो फ्रेंच कंपनी एयरबस से 100 जहाज खरीदती है। राकेश गंगवाल की सूझबूझ से हर जहाज से कंपनी को 30 से 35 करोड़ रुपए का फायदा होता है। 2006 से इंडिगो घरेलू उड़ानों से अपनी शुरुआत करती है। 2007 में एक ही साल के अंदर इंडिगो की यात्री संख्या 10 लाख को भी पार कर जाती है। 2012 में कंपनी शेयर मार्केट के हिसाब से भारत की सबसे बड़ी एयरलाइन कंपनी, तो 2014 में एशिया की 7वीं सबसे बड़ी एयरलाइन कंपनी बन जाती है। 2017 में एक दिन में 1000 उड़ानें संचालित करने वाली पहली एयरलाइन कंपनी का तमगा भी इंडिगो को मिल जाता है। दोस्ती में घुली कड़वाहट। 2017 तक आते आते पता नहीं इन दोनों की दोस्ती को किसकी नजर लग जाती है। गंगवाल 2005 के शेयरधारकों के समझौते पर सवाल उठाने लगते हैं, जिसमें उन्होंने भाटिया के साथ हस्ताक्षर किए थे। इस समझौते में राहुल भाटिया को राकेश गंगवाल से ज्यादा पावर दी गई है। राहुल भाटिया की इंटरग्लोब एंटरप्राइजेस IGE को इंडिगो में चेयरमैन, MD, CEO और प्रेसिडेंट रखने का अधिकार तो है ही, उसके साथ भाटिया ग्रुप 3 स्वतंत्र डायरेक्टर भी रख सकता है। दूसरी ओर गंगवाल का RG group InterGlobe Aviation limited में सिर्फ एक स्वतंत्र डायरेक्टर नॉमिनेट कर सकता है। इसके साथ साथ राकेश गंगवाल इंडिगो और इंटरग्लोब एंटरप्राइजेस के बीच हो रहे रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन RPT यानी संबंधित पार्टी लेन देन पर भी सवाल उठाना शुरू कर देते हैं। इंजन की डील बनी मौजूदा विवाद का कारण।
2016 के बाद से इंडिगो के एयरक्राफ्ट 320 नियो में लगे इंजनों में दिक्कत आनी शुरू हो जाती है। जहाज़ों में प्रेट एंड विटनी P&W company के इंजन लगे हुए थे, जिसके चलते कंपनी के कई जहाज उड़ान नहीं भर पा रहे थे। अब इंडिगो के नए बैच के एयरक्राफ्ट एयरबस 320 और 321 में इस्तेमाल के लिए इंजन की जरूरत महसूस होती है। हमेशा की तरह राकेश गंगवाल डील के लिए नेगोशिएट करते हैं, लेकिन समय पर डील पूरी न होने के कारण अनुबंध के उल्लंघन का खतरा पैदा हो जाता है। इसी बीच राहुल भाटिया, जो अंतरिम CEO हैं, किरण राव को इंजन डील की नेगोशिएशन के लिए कंसल्टेंट नॉमिनेट करते हैं। किरण राव एयरबस इंडिया की हेड थी। ये डील दोनों की दोस्ती की कब्र पर आखिरी कील साबित होती है। अप्रैल 2018 में कंपनी राकेश गंगवाल के करीबी ग्रेगोरी टेलर को CEO नियुक्त करती है, लेकिन टेलर को किसी कारण सरकार की सुरक्षा मंजूरी नहीं मिलती और दिसंबर में राहुल भाटिया के करीबी रॉन्जॉय दत्ता को CEO नियुक्त कर दिया जाता है। इस साल जून में इंडिगो ने अमेरिका की एक कंपनी CFM international को लीप 1A engine supply करने का ऑर्डर दे दिया है। राकेश गंगवाल का आरोप है कि पूरे सौदे में भाटिया और उनकी टीम ने राकेश गंगवाल को नजरअंदाज किया है। दोस्त ने लगाया दोस्त पर इल्जाम। सबसे पहले बात करते हैं राकेश गंगवाल की। उन्होंने राहुल भाटिया पर क्या इल्जाम लगाए हैं? राकेश का कहना है कि आज इंडिगो अपने मूल सिद्धांतों से भटक गई है और कंपनी के बोर्ड में बैठे कुछ प्रभावशाली और ताकतवर लोग आरजी ग्रुप के अभियान को समाप्त करने पर लगे हुए हैं। वहीं राहुल भाटिया का अपनी सफाई में कहना है कि गंगवाल की नाराजगी कहीं और है, उनकी जो मांगे हैं वो अनुचित हैं, वो कंपनी को हाईजैक करना चाहते हैं। दोनों मालिकों की नाराजगी के बावजूद इंडिगो ने इस साल पहली तिमाही में 1203 करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ कमाया है। निश्चित रूप से जून तिमाही के परिणाम स्पष्ट रूप से दिखाते हैं कि मालिकों के बीच चल रहे विवाद ने कंपनी के प्रदर्शन को कैसे भी प्रभावित नहीं किया है, लेकिन भविष्य का किसे पता है। पंजाब केसरी के लिए मनीष शर्मा की रिपोर्ट।